अगर आपके फेस पे बिल्कुल भी ग्लो नहीं रहता है इसकीन बिल्कुल डल सी दिखती है फेस पे बिल्कुल भी निखार नहीं रहता है तो इसे बना करके लगा लिजिए आपके फेस पे ग्लो भी आएगा और इसकीन ग्लास की तरह चमकेगा ग्लास इसकीन पाने के लिए नोजाने हम क्या क्या कर लेते हैं बहुत सारा टीटमेंट कराते हैं महांगा क्रीम का यूज करते हैं लेकिन मन चाहा रिजल्ट हमें बिल्कुल भी नहीं मिलता है हेलो एब्रीवान कैसे हैं आप सफ्रेंड आप लोग अच्छे होंगे और अपना खूब सारा ध्यान रख रहे होंगे फेस्टिबल सीजनी स्टार्ट हो गया है और आप लोग के कमेंट को देखते हुए इस वीडियो को मैं सेयर कर रहे हूं क्योंकि मेरी बहुत सारी प्यारी प्यारी बहानों का कमेंट आ रहा था कि मेरे फेस्ट पे बिल्कुल भी गलो नहीं है और आप को ऐसी होम रेमेडी सेयर करें जो फेस्ट पे इस्टंट गलो लेकर आए और इसकीन को टाइट करें तो आप लोग के कमेंट को देखते हुए इस वीडियो को मैं सेयर कर रहे सबसे पहले हमें एक कटोरी ले लेना है और इसमें हम आइट कर रहे हैं एक चम्मच भर के कॉफी पाउडर और आधा चम्मच चीनी का पाउडर यानि की सुगर पाउडर ठीक है जी मैं यहाँ पे 2 रुपए का कॉफी का पैकिट ले रही हूँ और कॉफी में बहुत सारे ऐसे गुण होते हैं कॉफी में काइफिन भरपूर मात्रा में होता है जो की कलर को भी फियर करता है फेस के काले दाग धब्बे पे काम करता है इसकीन को टाइट करता है खुबसूरत बनाता है मुझे ऐसा नहीं लगता है कि कॉफी का फेस पैक से अच्छा कोई और फेस पैक होगा क्योंकि फेस पे इस्टन्ट ग्रो लेकर आता है तो एक चम्मच कॉफी पाउडर है प्लस आधा चम्मच चीनी का पाउडर और इसमें मैं थोड़ा सा पींच चौफी हल्दी डाल लए हूँ जो की वाइट टर्मरिक है अगर आप किचन का ले रहे हैं तो इससे भी थोड़ा सा कम लेजिएगा ठीक है जी उसके बाद हम यहाँ पे आइट कर रहे हैं आधा चम्मच नीबू करस इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होता है जो की कलर को भी फियर करत हैं आधा चम्मच नीबू करस इस टाहम जो टमाटर आ रहा है इसमें बिल्कुल भी रस नहीं निकर रहा है पर कोई बात नहीं काम चलाने भर का हो जाएगा तो आधा चम्मच इसमें हमें टमाटर करस डाल देना है और इन सभी को हमें स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना तो इस्पून से मिक्स कर लीजिएगा उसके बाद से इसे किस तरीके से आपको लगाना है इसे आप अपने फेस पे भी अपलाई कर सकते हैं नेक पे भी हाथ पर पे भी मैं अपने हाथ पे लगा करके आप लोगों लाइव रिजल्ट दिखाऊंगी कि कितना अच्छा है र तो इसे आप लगाएंगे तो इस्टंट मैल को साफ करेगा टैनिंग को हटाएगा और इसकीन को सॉप्ट भी बनाएगा जब इसकीन से मैल और डॉस्ट साफ हो जाता है तो इसकीन अपने आप सॉप्ट दिखने लगता है सॉप्ट हो जाता है तो इसे अच्छे से लगा ल रहे हैं ऊछछा सा मोटा दाना का है तो से हलका सा पावडर बना लिजिएगा अगर फेश पर लगा रहे हैं तो हांथक्पायर के लिए खड़ा चीन भी यूज करेंगे तो कोई बात नहीं वह स्कीन क्यों नुपसान क्योंकि फेस जो स्कीन होता है हलका हुल्का सौफ होता है तो इसे अच्छे से लगा लेना और सिर्फ हमें एक मिनट के लिए मसाज करना है मसाज करनेके बाद मसाज करेंगे च्तव टैनिंग साय मैल होगा डर्ली स्कीन होगा सारा साफ होगा कई बारा ऐसा होता है कि हम रेगुलर बेस पे-डियर दूप में जाते हैं और फेश को अपने कवर कर लेते हैं हाथ पैर को ऐसे छोड़ देते हैं जिसके वोज़ा से बहुत जादे कालापन आ लगता है हाथ पैर डार्क दिखने लगता है तो ऐसे में अगर आप अपने हाथ पैर की केर करना चाहते हैं इस तरीके का पैर का बीक में दो बार लगाएंगे तो हाथ पैर पे टैनिंग भी नहीं होगा और फेश के साथ साथ आपका हाथ और पैर काफी जादे सुन्धर किया करिए आप लोग वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते हैं तो इसमें कोई भी पैसा नहीं लगता है लाइक भी किया करिए और शेयर भी किया करिए वीडियो को क्योंकि एक वीडियो को तयार करने में काफी मेहनत लगता है फ्रेंड और आप लोग के लिए मैं ब तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इसे लगा करके मैं सिर्ख 10 मिनट के लिए छोड़ी थी लेकिन हलका सा ड्राइ हो गया है तो अभी मैं क्लीन करके आप लोग को रिजल्ट दिखा रही हूं आप लोग देख सकते हैं इसकिन कितना साफ दिख लहा है जितना भी टैनिंग होगा मैल होगा चाय हाथ पयल पर उसे साफ भी करेगा तो आप लोग final result देख सकते हैं हाथ को मैं धूल करके आ गई हूँ मेरे हाथ पे इतना अच्छा एक काम किया है तो फेस पे भी करेगा और इस तरह का पैक मैं हमेज़ा अपने फेस पे हाथ पेर पे लगाती रहती हूँ जिसका result मुझे अच्छा दिखता है मैं आप लोग के स साथ सेयर करती हूँ तो अच्छे से धूल लेना है पानी से उसके बाद एक और काम करना है थोड़ा सा आपको लेना है coconut आयल जी हां इस तरीके का पैक जब हम लगाते हैं तो इसकीन हलका सा ड्राई हो जाता है अगर आप अपने फेस पे इसे लगाए हैं तो नहीं लगाना दिखेगा हाथ पर पर ग्लो भी आएगा जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि स्कीन कितना साफ दिख रहा है इसलिए मैं सिर्फ एक हाथ पर लगाई थी ताकि आप लोग को लाइब रिजल्ट दिखा सकूं और आप लोग को यकीन हो सके तो इसे आप यूज करें तो हाइल अपसान भी नहीं करेगा और सबसे अच्छी बात कि आपका एक पैसा खर्चा भी नहीं होगा जी हां हम मैं थोड़ा सा कंजूस होती हैं पैसा खर्चा करने में तो आप लोग को आज का वीडियो पसंद आया हो